हलो एवरीवन वेल्कम बेक टू नॉलिज फॉर फ्यूचर इस्टडी चैनल इस वीडियो में हम पचास कोश्चन साइन्स के डिसकस करेंगे जोकि इंपोर्टन कोश्चन होंगे आने वाली एक्जाम्स के लिए अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दें को पहला कोश्चन है जल की इस्थाई के टोरता का क्या कारण है कैल्सियम मेंगनीश्य यह जर्की स्थाई के कम दें Buddhist natuur होती के परमानेंट था होती है यढ़े उरक से नि हाश्यी गैस कौन सी होती है, nitrogen--dı-oxid, यह है, जो हाश्य गैस होती है, nitrogen--dı-oxid, ठीक है, तो D-Option यहाँ पर collect हो जाएगा nitrous, बिर्तिवर्स 5万 भारती है, एक रोगा से मरते हैं, इसकी पैचान कीजिए तो वह 6 रोगा unuse घुर8 ह। जिसे किये जाते हैं डॉल्फिन इस्तनी इस्तन पाई बोले जाते हैं डॉल्फिन ठीक है अपमार्जक क्या है अपमार्जक सोधन अभी करता है ठीक है अपमार्जक सोधन अभी करता है अर्कियो टेरिक्स क्या है अर्कियो टेरिक्स है जुरासिक युक का सर्व पुरातन पच्छी जो अर्कियोप्टेरिस है यह जुरासिक युक का सर्व पुरातन पच्छी है जीवन चक्र की द्रश्टी से पौधे का सबसे महत्पून अंग कौन सा होता है तो वह होता है पुस्प इंपोर्टन कोश्चन है जीवन चक्र की द्रश्टी से पौदे का सबसे मेट पुडंग पुस्प होता है किस बनस्पति खाद में अधिक्तम प्रोटीन होता है तो सोया बीन में अधिक्तम प्रोटीन होता है सबसे लंबा जीवित ब्रच कौन सा है सबसे लंबा जीवित ब्रच सिकोवा है ठीक है अगला कोश्चन है बर्तमान प्रमाण के अंसार प्रित्वी पर जीव का उदगम दो लाख बर्सपूर हुआ था इस युग में प्रोटो जोगा सेवाल इबम जीवाणू था करेक्ट अ सब्सक्राइब चाहित करता है यह यह सुष्ट इनरजी को अलगता है क्योंकि जो लगू तरंग है वो दीर की तरंगों की अपच्च्छा बाईूमंड्डल द्वारा अधिक प्रिकिंडन होती है बी ओप्सन यहाँ पर correct होगा एक micron किसके बरावर होता है एक micron 1 upon 1000 mm के बरावर होता है अतीचा लगता का लच्छन क्या है उच्च पार गम मिता यह अतीचा लगता का लच्छन है अगला question है बरस दीर गतम होता है तो दीर गतम किस पर होता है प्लूटो पर सबसे क्योंकि प्लूटो सबसे अधिक दूरी पर है बरसा की बूंद की घोला का राकृति का कारण किया होता है तो प्रस्ट तनाव जिसको surface tension बोलते है यह बरसा की बूंद का गोला का राकृति होने का कारण होता है कमरे में रखा रेफिरिजरेटर का दरवाजा यदि खोल दिया जाए तो आप अंतताय कमरे को थोड़ा गर्म कर सकते हैं यदि रेफिरिजरेटर को खोलेंगे तो कमरा गर्म हो जाएगा C-Option करेक्ट है किस खनिच से रेडियम प्राप्त किया जाता है तो रेडियम पिछ बिलेंड से प्राप्त किया जाता है इंपोर्टन्ट है परमाणु बंब का सिध्धान्थ कौन सा है परमाणु बंब नाव किये विखंडन पर आता रित है और सूर्य में नाव किये सल्यान होता है दो शेट्रिक एच्वरוצ में पाया जाता है बायू क्या है बायू एक मित्रन है कre ब्रण्जक चुन के लिए कौन सा कतन असत्त है यह जल में अधिक बिले होता है ये कतन असत्य है जल में बिले नहीं होता है पारद धातू पारद धातू मिस्तर धातू होती है पारद युक धातू होती है वो मिस्तर धातू होती है जल से भार निकाले जाने पर मचलिया मर जाती है क्यों होता है ऐसा पिस्वास नहीं ले पाती है C option यहाँ पर correct है मदुमक्खी कॉलोनी के सदश्य एक दूसरे को किस प्रकार से पैचानते हैं तो नरतन से पैचानते हैं C option यहाँ पर correct हो जाएगा गलत नहीं करना है इस question को ठीक है ना तो गंद है इसका अंसर ना द्रश्टी है ना इस पर से C option है इसका नरतन से C option मनुष्य के जीवनकाल में कितने दाथ दो बार विक्सित होते हैं important question है पूछा जाता है एकजाम में correct answer है बीस दाथ जो बीस दाथ होते हैं यह दो बार विक्सित होते हैं मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं आधू ऍजाम मनुष्य के मरें आठ अस्थियां होती हैं important है यह भी question, मनुष्य की खोपड़ी में 8 अस्थियां होती हैं मनुष्य का हाल का पूर्वज कौन सा है तो वो है क्रोम्य गनाल मनुष्य मां पौधे की बाती पौधा मिलता है तो वो है इन दोनों से जो मां पौधे की बाती पौधा मिलता है बीजों से और तनाकाट से दोनों से मिलता है 80% से अधिक cell में पाया जाने बाला पधार्ट कौन सा है तो वो है जल इंसूलीन किस से प्राप्त होता है इंसूल इंसूलीन डहेलिया की जड़ों से प्राप्त होता है अर्गोबिंध खुराना को किस आविस्कार के लिए संबन्द किया गया था जीन के संसलेशन के लिए प्रियोग साला में DNA का संसलेशन किया था है नो ने ठीक है संसार का सबसे बड़ा पुस्प कौन सा है सबसे बड़ा पुस्प रेफलेशिया है वी ओप्शन करेक्ट है तना काट आम तोर से किसके प्रवरंदन के लिए प्रियोग किया जाता है तो वो है गन्ना जो तना काट है वो गन्ना के लिए काम में आता है मटर पोदा है मटर एक साख पोदा है ना तो पुस्पे ना ही जाड़ी है मटर एक साख पोदा है बिकास का मुख्यकारक क्या है तो बिकास का मुख्यकारक है उत्व परवर्तन ए उप्सिन करेक्ट है मनुष्य के सरीर में पैर की हड़ी खोकली होती है मनुष्य के सरीर में बहुत एक परवरतन का एक उधारण कुन सा है पानी में चीनी का गुल्ला ये बहुत एक परवरतन का उधारण है D option correct है तब कोई पिर्तिकरिया नहीं होती है जब भाप गुजरती है उपर से तो correct answer इसका अल्मुनियम Stainless Steel मिस्रधातू है Stainless Steel लोहेओर क्रोमियम की मिस्रधातू है C option correct tier Nicholas attained को पर-णिकस किसलिए प्रिशिध है यह बताने के लिए कि गिर्ह सुरे के 4 और चकर लगाते हैं नाकि पर्तिवी के निकोलास और क्निकस नहीं कहाता शीगरूत पादी रियक्टर है बिजली पैदा करने वाला एक नावी की रियक्टर जो बिजली उत्पन करता है यह इसके द्वारा इस्तिमाल की गई फिनायल सामगिर्यों को जलाने और उन्हें पुने अपयोग करने के द्वारा परमाणू उर्जा में भारतिय कारेक्रम के जनक कौन कहे जाते हैं होमी जहागीर भावा एच जे भामा अंत्रिच विज्ञान पर अनसंधान और विकास का स्रे किसे का जाता है तो वो जाता है विक्रम सारावाई को ठीक है बी ऑप्शन करेक्ट है अगर आपको कुश्यन्स ह बेल पूर लगे हूं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें